Hello friends, tricks in Hindi YouTube channel में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम देखेंगे कि कैसे आप PF ka Pura paisa withdrawal कर सकते हैं, जिसमें कि PF का पैसा, पेंशन का पैसा दोनों ही शामिल है। तो अगर आप ये पूरा पैसा विड्रॉ करना चाहते हैं अपने PF account से तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। इस वीडियो को देखने के बाद आपका कोई भी कन्फ्यूजन नहीं रहेगा। मैं इस वीडियो में पूरी डिटेल में बताया हूँ सभी चीज़ें, तो आप लोग वीडियो को एंड तक देखिएगा। अगर आप इस वीडियो को एंड तक देख लेते हैं फिर भी अगर आपका कोई भी प्रॉब्लम रहता है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। तो देखिए, इस पैसा को विड्रॉ करने के लिए सबसे पहले आपको यूनिफाइड मेंबर पोर्टल पे आ जाना है, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। उस पर क्लिक करके आप डायरेक्ट इस पोर्टल पर आ जाइए। और यदि आप मोबाइल में ओपन कर रहे हैं तो अपने ब्राउज़र को डेस्कटॉप मोड में कर लीजिए। तो जैसा कि यहाँ पर देख सकते हैं, मैंने अपने ब्राउज़र को डेस्कटॉप मोड में कर लिया है। उसके बाद यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको अपना यूएएन नंबर, पासवर्ड और कैप्चा इंटर करना है और उसके बाद लॉगिन पे क्लिक करना है। तो जैसे कि देख सकते हैं, मैंने लॉगिन कर लिया है। अब लॉगिन करने के बाद सबसे पहले आप ये भी चेक कर सकते हैं कि आपके PF में कितना पैसा है। तो आप पासबुक चेक कर सकते हैं। चलिए इस वीडियो में हम पासबुक चेक करके दिखा देते हैं। और एक चीज़ मैं आप लोग को बताना चाहता हूँ कि देखिए, PF का जो पैसा होता है उसमें जो पेंशन का पैसा होता है वो आप तभी विड्रॉ कर सकते हैं जब आपकी सर्विस छः महीने का होगा, यानी कि कम से कम छः महीने आपने कंपनी में काम किया है तभी पेंशन का पैसा विड्रॉ होगा, नहीं तो पेंशन का पैसा विड्रॉ नहीं होगा। और उसके बाद एक और कंडीशन आता है जिसमें कि आपको बता देते हैं, जैसे कि आपने किसी कंपनी में काम किया था पहले, उसका मेंबर आईडी अलग है, अभी जिस कंपनी में आप छोड़े हैं उसका मेंबर आईडी अलग है। अगर आप दोनों का पैसा विड्रॉ करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको one member one EPF account में ट्रांसफ़र करना पड़ेगा। तो वो कैसे किया जाता है उससे रिलेटेड मैंने वीडियोस बनाया है, तो डिस्क्रिप्शन में आपको उस वीडियो का लिंक भी मिल जाएगा। उस पर क्लिक करके आप उस वीडियो को देख लीजिए कि one member one EPF account में कैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं। मान लीजिए कि आपके पास तीन चार मेंबर आईडी अलग अलग कंपनियों में काम किया है, तो सभी का पैसा जो है आप लेटेस्ट वाला पीएफ आईडी में ट्रांसफ़र कर सकते हैं और उसको विड्रॉ कर सकते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि मैंने बैलेंस को चेक कर लिया है। यहाँ पर से आप जितने भी आपके पास बैलेंस होगा वो सभी यहाँ पर दिख जाएगा। पेंशन का कितना पैसा जमा हुआ है वो सब आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर मेरे पास दो आईडी है तो मैंने इसको ट्रांसफ़र कर दिया है। तो यहाँ पर से दोनों आईडी का पैसा एक मेंबर आईडी में आ जाएगा और उसको आप विड्रॉ कर सकते हैं। देखिए, अब बात यहाँ पर आती है कि PF का अगर पेंशन का पैसा विड्रॉ करना चाहते हैं तो उसके लिए आपके PF account में डेट ऑफ एग्जिट मार्क होना चाहिए, यानी कि आपने कंपनी छोड़ दिया है तभी आप PF का जो पैसा है, पेंशन का पैसा वो निकाल सकते हैं। अगर आप कंपनी में रहते हुए पैसा निकालना चाहते हैं तो उसके लिए आपको PF advance form fill up करना होता है, जो कि मैंने बताया हुआ है कि कैसे PF advance form fill up करके एडवांस PF का पैसा निकाल सकते हैं। तो आप उस तरीके से PF एडवांस निकाल सकते हैं। लेकिन अगर आप पूरा पैसा निकालना चाहते हैं PF का और पेंशन का भी तो उसके लिए आपको कंपनी छोड़ना पड़ेगा। देखिए, कंपनी आपने छोड़ दिया है, लेकिन अगर आप अपने PF account में लॉगिन करते हैं तो वहाँ डेट ऑफ ज्वाइनिंग तो लिखा हुआ है, लेकिन डेट ऑफ एग्जिट मार्क नहीं है। तो उसके लिए आपको अपने खुद से ही आप डेट ऑफ एग्जिट मार्क कर सकते हैं। तो कैसे करना है वो भी मैंने वीडियो में लाइव करके दिखाया है, तो उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। उस पर क्लिक करके आप देखिए कि डेट ऑफ एग्जिट मार्क कैसे करना है। तो हमारे केस में हमने मार्क कर दिया है। तब यहाँ पर ऑनलाइन सर्विसेज पे क्लिक करेंगे और उसके बाद क्लेम वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं। तो जैसे कि देख सकते हैं यहाँ पर ऑनलाइन सर्विसेज पे क्लिक करिए और उसके बाद क्लेम वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो इस तरह से आपके सामने पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको अपना बैंक अकाउंट नंबर डालना है, जो कि आपने PF account में दिया हुआ है, वही बैंक अकाउंट नंबर यहाँ पर इंटर कीजिए और वेरीफाई पे क्लिक कीजिए। तो ये वेरीफाई हो जाएगा। उसके बाद प्रोसीड टू क्लेम पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप प्रोसीड टू क्लेम पर क्लिक करते हैं उसके बाद आपके सामने आ जाता है कि क्या आप विड्रॉ करना चाहते हैं। तो यहाँ पर मैं पहले PF withdrawal करता हूँ, उसके बाद ओनली पेंशन विड्रॉ, यानी कि टेन सी फॉर्म को बाद में फिलअप करेंगे, पहले PF को विड्रॉ कर लेते हैं, क्योंकि दोनों के लिए आपको अलग-अलग जो है फॉर्म फिलअप करना होता है, अलग से अप्लाई करना होता है। तो यहाँ पर पहले मैं जो है PF withdrawal कर लेता हूँ। तो चलिए हम यहाँ पर फॉर्म 19 को सेलेक्ट करेंगे और आगे नेक्स्ट जो है देखते हैं कि इसमें आपको क्या-क्या फिल करना पड़ता है। लेकिन उससे पहले यहाँ पर अगर आप देखेंगे, जैसे मैं ऑनलाइन सर्विसेज पर क्लिक करके क्लेम पे क्लिक करता हूँ, यानी कि क्लेम पे क्लिक करता हूँ, उसके बाद नीचे आपको दिखा देते हैं कि मेरा जो डेट ऑफ एग्जिट है वो अपडेट हो चुका है। यहाँ पर नीचे आप देखिए कि ये डेट ऑफ एग्जिट यहाँ पर आप देख सकते हैं 30 अप्रैल 2021, डेट ऑफ exit EPS और डेट ऑफ exit EPS, ये दोनों ही अपडेट हो चुका है, यानी कि मैंने खुद से अपडेट किया। जैसा कि मैंने आपको पहले बताया कि यदि आप पेंशन का भी पैसा और पूरा का पूरा PF निकालना चाहते हैं तो इसके लिए आपका डेट ऑफ एग्जिट अपडेट होना ज़रूरी है। तो डेट ऑफ एग्जिट अपडेट हो चुका है यहाँ पर, जैसे कि आप देख सकते हैं, यानी कि जो रीज़न है वो भी हमने दे दिया है। तो अब यहाँ पर आपको बैंक अकाउंट नंबर डालकर वेरीफाई पे क्लिक करना है और उसके बाद प्रोसीड टू क्लेम पे क्लिक कर देना है। जैसे क्लेम पे क्लिक करेंगे यहाँ पर से आपको सिलेक्ट यानी I want to apply for only PF withdrawal मैं अभी करता हूँ। उसके बाद पेंशन के लिए भी फॉर्म फिलअप करेंगे तो इस पर क्लिक कर दिए। और हाँ, यहाँ पर फॉर्म फिफ्टीन जी क्या होता है ये भी आपको बता देंगे। तो देखिए यहाँ पर जैसे आप आएंगे तो यहाँ पर आपको फॉर्म फिफ्टीन जी एक ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो ये फॉर्म फिफ्टीन जी तभी फिल करना होता है जब आपका PF withdrawal चालीस हज़ार से ज़्यादा है, ताकि आपका कोई टी टी डी एस ना कटे। तो फॉर्म फिफ्टीन जी कैसे फिल करना है उससे रिलेटेड वीडियोज़ अगर आपको चाहिए तो कमेंट कीजिए, या तो आप यूट्यूब पर भी देख सकते हैं कि फॉर्म फिफ्टीन जी कैसे फिलअप करते हैं। लेकिन यदि आपका PF का withdrawal जो है वो चालीस हज़ार से कम है तो फिर फॉर्म फिफ्टीन जी फिल करने का कोई ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर मेरा जो PF का withdrawal है वो चालीस हज़ार से कम है तो मैं फॉर्म फिफ्टीन जी फिल नहीं करूँगा यहाँ पर। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और मैं आपको जो है नेक्स्ट जो और भी चीज़ें फिल करना है वो मैं आपको दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर आपको फिल करने की जो ज़्यादा इन्फॉर्मेशन फिल नहीं करना पड़ता है, बस आपका एड्रेस फिल करना है जो भी आपके आधार कार्ड में, और उसके बाद जो आपका यहाँ पर यहाँ पर से देखिए मैं अपना एड्रेस फिल कर लेता हूँ, जो भी मेरा स्टेट डिस्ट्रिक्ट फिल किया, उसके बाद आपको पिन कोड और अपना जो विलेज पोस्ट ये सब फिल करना है। उसके बाद यहाँ पर से आपको अपने पीएफ का जो, सॉरी पीएफ नहीं, आपके जो अकाउंट नंबर है यानी कि पासबुक या चेकबुक जिसमें आपका अकाउंट नंबर और एफएससी कोड लिखा होता है, उसका एक फ़ोटो जेपीईजी फॉर्मेट में अपलोड करना है, जो कि यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो यहाँ से मैं फ़ोटो सेलेक्ट किया, व्यू पे क्लिक करके आप जो है जो फ़ोटो सेलेक्ट करते हैं उसको देख भी सकते हैं, आपका पासबुक कुछ इस तरह से दिख जाएगा। तो व्यू पे क्लिक करके मैंने चेक कर लिया, इसको हम क्लोज कर देते हैं और उसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। तो यहाँ पर पहले आपको डिक्लेयर करना पड़ेगा, यानी इस ऑप्शन को टिक टिक करना होगा और उसके बाद जनरेट ओटीपी पे क्लिक करना है। तो ये ओटीपी आपके आधार से जो लिंक है मोबाइल नंबर उस पर सेंड किया जाएगा। तो यहाँ पर देखिए ओटीपी सेंड हो चुका है। अब मैं यहाँ पर ओटीपी इंटर करूँगा और उसको वैलिडेट कर देंगे। तो ओटीपी वैलिडेट करने के बाद जो हमारा Pf withdrawal का जो फॉर्म है वो सबमिट हो जाएगा। तो यानी जितना भी पीएफ का पैसा मेरे अकाउंट में होगा वो तीन चार दिन में जो है यूजुअली तीन चार पाँच दिन में आ जाता है पैसा आपके बैंक अकाउंट में। तो मैंने यहाँ पर ओटीपी इंटर कर दिया और यहाँ पर वैलिडेट ओटीपी पे क्लिक कर देते हैं। जैसे इस पर क्लिक करेंगे उसके बाद देखिए ये जो है सबमिट हो चुका है, ये सक्सेसफुली सबमिट हो चुका है। क्लेम स्टेटस में जाकर आप देख सकते हैं कि आपका जो क्लेम आपने किया है पीएफ का उसका स्टेटस क्या है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं और मैं आपको पेंशन विड्रॉल का जो है प्रोसेस बता देता हूँ कि कैसे आप पेंशन को विड्रॉ कर सकते हैं। तो इसका भी लगभग प्रोसेस सेम ही होता है, कुछ ज़्यादा करना नहीं पड़ता है। जहाँ पर हमने फॉर्म नाइनटीन से सॉरी यहाँ पर जहाँ पर मैंने ओनली Pf withdrawal सेलेक्ट किया है वहाँ पर पेंशन विड्रॉल सेलेक्ट करेंगे और उसके बाद नेक्स्ट प्रोसेस देख लेते हैं। तो वीडियो में बने रहिए, मैं आपको वो भी लाइव जो है यहाँ पर दिखा देता हूँ। तो चलिए अब देखते हैं कि कैसे पेंशन को विड्रॉ कर सकते हैं। तो सेम प्रोसेस है, ऑनलाइन सर्विसेज पे क्लिक करेंगे, क्लेम पे क्लिक करेंगे, उसके बाद यहाँ पर आपको बैंक अकाउंट नंबर वेरीफाई करना है, जैसा कि हमने पहले केस में किया था। तो बैंक अकाउंट नंबर वेरीफाई कर लेते हैं, यहाँ पर अकाउंट नंबर वेरीफाई कर लिया है और उसके बाद I want to apply for में सेलेक्ट करते हैं। यहाँ से ओनली पेंशन विड्रॉल यानी कि फॉर्म टेन सी इसको सेलेक्ट करते हैं। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर सेम चीज़ें फिल करना है, जैसे कि आपका एड्रेस, पासबुक का फ़ोटो अपलोड करना है और उसके बाद यहाँ पर से चलिए एड्रेस सेलेक्ट कर लेते हैं और उसके बाद यहाँ पर हम अपने पासबुक का फ़ोटो अपलोड करेंगे और आधार पे एक ओटीपी जाएगा, उसको सबमिट कर देंगे। तो इस तरह से आप पेंशन को भी विड्रॉ कर सकते हैं अपने पीएफ अकाउंट से। सेम प्रोसेस है, कुछ ज़्यादा नहीं है। अगर आपको इसमें कोई भी सवाल है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं और क्लेम स्टेटस पे क्लिक करके आप देख सकते हैं कि आपका क्लेम सेटल्ड हुआ या नहीं हुआ या कोई रीज़न बता रहा है, वो सभी चीज़ें आप ट्रैक क्लेम स्टेटस पे क्लिक करके देख सकते हैं। तो यहाँ पर से मेरे पास जो है एक मैं फ़ोटो ले लेता हूँ और यहाँ पर अपलोड कर देते हैं। जो पासबुक का फ़ोटो है उसे अपलोड करना होगा। तो यहाँ से आप पासबुक का फ़ोटो अपलोड करेंगे और क्लेम कर देंगे। तो इतना करने के बाद आप क्लेम स्टेटस पे जाकर चेक कर सकते हैं कि आपका क्लेम सबमिट हुआ या नहीं हुआ। आपका क्लेम से वैसे आपको इन, ये जो है ये सभी चीज़ें का इन्फॉर्मेशन जो है आपको मैसेज के थ्रू भी मिलता रहेगा। तो आप उस हिसाब से अपना देख लीजिएगा जो मैसेज आएगा कि क्या इसमें रीज़न बताया जा रहा है। और फॉर्म फिफ्टीन जी यदि आपको फिल करना है यदि आपका Pf withdrawal चालीस हज़ार से ज़्यादा का हो रहा है, पीएफ और पेंशन मिलाकर भी, तो आप जो है यहाँ पर फॉर्म फिफ्टीन जी फिल कर सकते हैं। यदि आप इनकम टैक्स फिल नहीं करते, अगर आप इनकम टैक्स के दायरे में नहीं आते हैं तो आप फॉर्म फिफ्टीन जी फिल कर सकते हैं और अपना टीडीएस बचा सकते हैं। तो फॉर्म फिफ्टीन जी कैसे फिल करना है उससे रिलेटेड भी वीडियोस हम बना देंगे, तो उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। नहीं तो अगर वीडियोज़ नहीं मिलता है तो आप दूसरे वीडियोज़ को देखकर पता कर सकते हैं कि कैसे फॉर्म फिफ्टीन जी फिल करना होता है। तो चलिए मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। यहाँ पर आप देखिए ओ टी पी इंटर करके हम जो है पेंशन का भी क्लेम सबमिट कर देते हैं और ये सभी चीज़ें मैंने आप लोगों को लाइव दिखाया ताकि आपको कोई भी प्रॉब्लम ना हो। यहाँ पर देखिए जो है क्लेम सबमिट हो रहा है, पेंशन का भी क्लेम सबमिट हो चुका है और यहाँ से क्लेम स्टेटस पर जाकर आप देख सकते हैं जितने भी दोनों ही क्लेम आपने किया है वो दोनों का स्टेटस क्या है। तो चलिए मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।